मैंने कुछ महीनों पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको ये समझाया कि आखिर क्यों indian railways हमारे मेट्रोस में जो टिकट चेकिंग मशीन्स होती है उनको अपने सिस्टम में लागू क्यों नहीं करती। मैंने आपको उस वीडियो में समझाया था कि आज जैसे देश के रेलवे प्लेटफॉर्म्स हैं वो बेसिकली खुला मैदान बन चुके हैं जहां पर कोई भी आ सकता है, कोई भी जा सकता है बिना वैलिड टिकट खरीदे। पर कई रीजन है जिसके कारण रेलवे सिस्टम इसके खिलाफ कोई स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लेती। आज का वीडियो इसी का एक्सटेंशन है। कुछ दिनों पहले मुझे एक सवाल आया था कि जिस तरीके से airports के अंदर एंटर करने के पहले हमें हमारा आईडी और टिकट मैच करवाना पड़ता है, अपनी फेस को दिखाना पड़ता है, तब जाकर ही आप अंदर जा सकते हो। यूं ही जिस तरीके से प्लेटफॉर्म पे टहलने आप जा सकते हो वैसे एक्चुअल में airports में पॉसिबल नहीं है। और railways ये वाला सिस्टम भी क्यों इंप्लीमेंट नहीं करती, और इस चीज़ के बारे में भी हम जानेंगे कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जो रेलवे को रोक रही है और साथ साथ ये चेकिंग वगैरह होना ज़रूरी क्यों है, उसके ऊपर हम बात करेंगे जो हमने पहले वाले वीडियो में इतना कवर नहीं किया था। तो शुरू करते हैं। अब पहले समझ लेते हैं कि ये सिक्योरिटी के पॉइंट के हिसाब से मैं क्या बोल रहा हूँ। आपको ये बता दूं कि airports हमेशा से ऐसे नहीं हुआ करते थे जहां पर आपको प्रॉपर इस तरीके के वेरिफिकेशन के साथ में जाने मिलता था। आप एयरपोर्ट में यूं ही टहल सकते थे। इनफैक्ट यूएस जैसे देशों के अंदर आप अभी भी ऐसे ही जा सकते हो वहां पे किसी को पिकअप करने के लिए। लेकिन इंडिया के रिसेंट हिस्ट्री में हाईजैकिंग के इशूज रहे हैं, एयरपोर्ट के बैगेज एरिया में घुसने के बाद में वहां पर इशूज क्रिएट करने के इंसिडेंट्स हुए हैं जहां पर लोग जो है वहां पर जाके सिक्योरिटी थ्रेट्स बना देते हैं और वो ऐसी चीजें जो है कहीं ना कहीं पर डिस्करेज हो जाती है एक लेवल वन चेक के जरिए। अगर आपके पास में एक वैलिड टिकट है, एक वैलिड आईडी है जो वेरीफाई हो रही है, स्कैन हो रही है, तो उस टाइम पे क्लियरली ये समझ में आ जाता है कि आप एयरपोर्ट में एक्चुअल में फ्लाइट पकड़ने जा रहे हो। अगर आप टाइम पास करने को जा रहे हो तो वहां पर आपको एंट्री नहीं देखी जाएगी और साथ साथ आप जो सिक्योरिटी के लोग हैं उनके सामने डायरेक्टली एक पहला ही रेड फ्लैग बनकर निकल के आते हो, जो कि आगे की कार्रवाई के लिए ईजी बन सकता है। और सक्सेसफुली कई लोगों को इस तरीके से रोका भी जाता है। साथ साथ इसके बाय प्रोडक्ट्स भी है जो एडवांटेजेस के तौर पर निकल आते हैं। फॉर एग्जाम्पल railways की तरह 10-10 घंटे पहले लोग जो है airports पर आकर ओवर क्राउडिंग नहीं करते, एक पर्सन को छोड़ने के लिए 15 लोग नहीं आते एयरपोर्ट के अंदर उनको टाटा करने के लिए। वो सब चीज़ें जो है कहीं ना कहीं पर इस वेरिफिकेशन के जरिए सॉल्व हो जाती है। लेकिन railways के पास में कुछ ऐसे रीजंस है जिसके कारण वो ये चीज़ें नहीं करती। पहला रीजन समझते हैं। पहली बात ये है कि रेलवे का सिस्टम के अंदर ये चीज़ें इंप्लीमेंट करना बहुत मुश्किल है और इंफ्रास्ट्रक्चरल चैलेंजेस इसके लिए बहुत है, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। लेकिन पहले बात करते हैं सिस्टमैटिक चैलेंजेस के। अब देखो, टिकट चेकिंग मशीन्स का अगर हम इस्तेमाल करना शुरू कर दे यात्रियों के वेरिफिकेशन के लिए तो कहीं ना कहीं पर railways के अंदर एक बहुत बड़ा प्रोसेस ऑटोमेट हो जाएगा जो मेनली मैनुअल चेकिंग का आज है। आज railways में हजारों टिकट चेकर्स काम करते हैं जो कि railways के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। ये जो टिकट चेकर्स होते हैं वो बिना मौसम बारिश के कहीं पर किसी भी घड़ी पर आपको टिकट चेक करने के लिए मिल जाएंगे, लेकिन वो जरूरी नहीं है कि 24 घंटे प्लेटफॉर्म्स के अंदर मौजूद होंगे और टिकट चेक करते रहेंगे हर एक passengers का। टीसी ऑफिसर्स को मेंटेन करने के लिए railways का एक्सपेंडिचर बहुत बड़ा है, जहां पर सैलरीज, पेंशन्स, एक्सेट्रा एक्सेट्रा अगर देखते रहे हम तो यहाँ पर ये प्रोसेस बहुत ही स्लो इनएफिशिएंट नजर कर आता है। इनफैक्ट कुछ कुछ डेटा के हिसाब से जितने विदाउट टिकट लोगों को टीसीज पकड़ पाते हैं उससे पांच गुना ज्यादा लोग एक्चुअल में विदाउट टिकट ट्रैवल कर रहे होते हैं। और इनफैक्ट मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से बात करें तो मेरे हिसाब से आंकड़ा कम से कम बीस गुना होना चाहिए without ticket caught versus actually without ticket का। तो कहीं ना कहीं पर जब मशीन्स के इंप्लीमेंटेशन की बात आती है तो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस देखने मिलेगा रेलवे यूनियंस के जरिए, क्योंकि अगर किसी स्टेशन पर पचास मशीन्स भी लग गई तो वो किसी दो तीन टीसीज के लाइफ टाइम एक्सपेंडिचर से भी कम में रेलवे का इनपुट लेगी इन टर्म्स ऑफ रिसोर्सेज। लेकिन वही मशीन्स जो दिन भर में हजारों लाखों passengers को स्कैन करने में सक्षम होगी वो ईजिली इतने टिकट सेल करवा देगी railways के जो कभी भी टिकट चेकिंग के फाइन्स के जरिए रिकवर नहीं हो पाएंगे, और साथ साथ जो करप्शन वगैरह का इशू है वो तो खत्म ही हो जाएगा। लेकिन ये जो यूनियन इशू है वो कहीं ना कहीं पर दिक्कत बनेगा। दूसरा इशू है हमारे रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर का, जो कि एक वैलिड रीजन है इन मशीन्स का न लगाने के पीछे। अब ये क्या रीजन है जरा समझते हैं। जनरली जो मेट्रो स्टेशन होते हैं वो वेल प्लान्ड होते हैं, एंट्रीज डिफाइंड होती है, एग्जिट्स डिफाइंड होती है, तो आपको पता है कहाँ पे कितनी मशीन लगाई है। railways के अंदर के ज़्यादातर प्लेटफॉर्म्स ऐसे नहीं है, हमें पता नहीं कि एंट्री एग्जिट कहाँ पर है। एक स्टेशन को दस एंट्री एग्जिट्स हो सकते हैं, छोटी बड़ी, कहीं से कोई दीवार तोड़ के भी एक अनऑफिशियल एंट्री एग्जिट बन जाती है बहुत स्टेशन के ऊपर। तो यहाँ पर railways को अगर टिकट चेकिंग मशीन्स बनानी भी है तो वहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा स्टेशन को रीडिजाइन करना पड़ेगा ताकि एंट्री और एग्जिट्स को सेपरेट किया जा सके, बेसिकली अराइवल और डिपार्चर को सेपरेट किया जा सके। और वो सेपरेशन होने के बाद में भी कहीं ना कहीं पर थोड़ा समय लगेगा passengers को अपने आप को ट्रेन करने के लिए कि उनको कहाँ से एंट्री लेनी है, कहाँ से एग्जिट लेना है, और वो होने के बाद में ही इंप्लीमेंटेशन हो पाएगा। ये खर्चीला है। देश में जितने स्टेशन का अभी रीडेवलपमेंट हो रहा है वहां पर फॉर्चुनेटली एंट्री एग्जिट्स को सेपरेट करना एक कॉमन ट्रेंड है और ये railways बड़े लेवल पे कर रही है जहां पर भी मेजर रीडेवलपमेंट हो रहे स्टेशन का, जिसकी वजह से फ्यूचर में ये जो स्टेशन है वो ईजिली रेडी होंगे ऐसे मशीन्स का इंप्लीमेंटेशन करने के लिए। और साथ साथ railways को ज़रूरत ये भी है कि जो अनऑथराइज्ड एक्सेस होता है पटरी पे से चल के आजू बाजू के एरिया में से डायरेक्टली platform में ट्रैक पे घुसते हुए, वो सब चीज़ें खत्म करते हुए कहीं ना कहीं railways को स्टेशन में घुसने के लिए एग्जैक्टली एक एंट्री एक एग्जिट या दो एंट्री दो एग्जिट इस तरीके के systems बनाने पड़ेंगे, और ये चीज़ railways को करेंटली रोक रहा है। तीसरा जो मेजर इशू आता है वो है कहीं ना कहीं पर पैसेंजर एक्सपीरियंस का। देश में जो लोग रेलवे से ट्रैवल करते हैं वो हर एक क्लास के होते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है वो लोअर और मिडिल क्लास के लोग railways में से ट्रैवल करते हैं, जिनकी लिटरेसी रेट और अंडरस्टैंडिंग कम होती है। अब इन लोगों को टिकट्स का इस्तेमाल सिखाना, फ्लो सिखाना, एंट्री एग्जिट्स को ठीक से डिफाइन करना, ये सिक्योरिटी के लिए एक इशू बनेगा एटलीस्ट कुछ सालों के लिए, जब तक लोग जो है चीज़ें सीख नहीं जाते। अब क्या ये बहुत बड़ा ऑब्स्टेकल है? मेरे हिसाब से हाँ, बट ये अनसॉल्वेबल नहीं है, क्योंकि हमारे देश की जनसंख्या ज़्यादा तो टाइम भी लगेगा। लेकिन हमारे देश के अंदर जहाँ पर यूपीआई अडाप्ट हो सकता है, जहाँ पर सोशल मीडिया एक्सेस जो है वो इनफैक्ट हंड्रेड्स ऑफ करोड़ में पहुंच सकता है, वहाँ पर एक टिकट किस तरीके से स्कैन करते हैं और platform में घुसने की जगह अलग है और बाहर आने की जगह अलग, ये चीज़ समझाने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगना चाहिए। और एक दो इंस्टेंसेस के बाद में ही लोग चीज़ों को समझ जाएँगे, जैसे ही प्रोसेस स्टैंडर्डाइज होती है वैसे, लेकिन ये करेंटली एक बैरियर है। लेकिन railways को ये समझना ज़रूरी है कि कितने सारे एडवांटेजेस मिलते हैं इस तरीके की चेकिंग वगैरह से, जो कि कभी भी मैनुअल चेकिंग से नहीं मिल पाएँगे। पहली बात तो मैंने सिक्योरिटी की बात तो की ही कि बार कोड या आरएफआईडी टेक्नोलॉजी का यूज़ करने की वजह से फ्रॉडुलेंट टिकट्स नहीं आएँगे, वैलिड लोग घुस पाएँगे। दूसरा जो मेजर बेनिफिट एडवांटेज मिलेगा वो होगा data collection and analysis. Automated ticket checking system के कारण passengers की फ्लो, ticket सेल्स, यूजेज का पैटर्न्स, साल के किस समय पर कैसा फ्लो हो रहा है, समय समय की ticket शेड्यूलिंग, ये सब चीज़ें जो है ईजिली railway समझ पाएगा कि कौन से स्टेशन में कौन से जोन में कैसी हो रही है, और ये बहुत मदद करेगा railways को रूट प्लानिंग करने के लिए, अपने रिसोर्सेज एलोकेट करने के लिए वगैरह वगैरह, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आज के डेट में। और railways already big data analytics का बहुत बड़े लेवल पर इस्तेमाल करता है, ये उनके लिए काफ़ी ज़्यादा डिटेल्ड और हाई लेवल डेटा प्रोवाइड करने का काम भी करेगा। नेक्स्ट जो मेजर बेनिफिट रेलवे को आएगा वो होगा improved passenger experience and reduced corruption. अब अगर देखो ticket चेकिंग जो है वो सफर के शुरुआत और एंडिंग में ही होना शुरू हो जाती है, तो वहां पर आपको एक फास्ट प्रोसेस तो देखने मिलेगा ही, लेकिन हमारे यहाँ पे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर होने वाली भीड़ बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगी। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। रिसेंटली मेरे एक रिलेटिव जो काफ़ी ज़्यादा बुजुर्ग है, उनको मैं छोड़ने के लिए एक स्टेशन पर गया था। जनरली मेरे कोई रिलेटिव्स वगैरह आते हैं, स्पेशली यंग, तो ऐसे कोई स्टेशन पर जाने की बात बनती नहीं है, लेकिन जब मैं इस समय पर गया था तो मैंने ये मल्टीपल जाने वाली ट्रेन में ऑब्जर्व किया कि एक या दो पैसेंजर एक्चुअल में ट्रेन के अंदर जाने को आए होते हैं और उसके पीछे जो है दस बारह लोग यूं ही उनको छोड़ने आते हैं। ये कहीं ना कहीं पर इंडियन कल्चर की बात है, लेकिन ये बातें railways की रिसोर्सेज पे लोड डालती है। एट द सेम टाइम ये चीज़ मैंने हैदराबाद के एयरपोर्ट में भी नोटिस की थी, लेकिन वहाँ पे वो जो भीड़ है वो कहीं ना कहीं पर रुक जाती है एंट्री एग्जिट्स के यहाँ पर, और एयरपोर्ट में एंटर करने के बाद में आपको वो केओस देखने नहीं मिलता जो एक्सपीरियंस को खराब कर सकता है, सिक्योरिटी को रिड्यूस कर सकता है। और मैंने इसके बारे में ट्वीट भी किया था कुछ दिनों पहले। Ticket चेकिंग मशीन या ऑटोमेटेड टिकटिंग सिस्टम्स जो है वो ये चीजें बहुत हद तक कम कर देंगे। जिनको सफर करना है वो लोग अंदर आएंगे, जिनको नहीं करना है वो नहीं आएंगे, या जिनको साथ में आना भी है उनको एक वैलिड platform ticket खरीदना पड़ेगा, जिसकी वजह से लिमिट हो जाएगा कितने लोग यूं ही घूमने आए हैं और कितने लोग एक्चुअल में मदद करने के लिए। साथ साथ एक बहुत बड़ा इशू जो होगा वो होगा करप्शन का कम होना। आप जानते हो टीसीज जो है वो टिकट्स अगर कोई नहीं आता है तो उनको वैलिडली बेचने के बजाय जो है वो ऊपर का चाय पानी लेते हुए बेचते हैं। और इनफैक्ट कई रेलवे जोन्स में आज भी ये इशू है, कई जगह पर स्लीपर क्लास के अंदर आपको ऐसे लोग देखने को मिलेंगे जो बिना टिकट के डायरेक्टली जनरल वगैरह से में घुस गए हैं, जो कि ऑब्वियसली यूजलेस बना देता है किसी स्लीपर टिकट को भी या किसी एसी टिकट को भी आज के डेट में तो। और ये चीजें कम होगी। और लेकिन यहाँ पर एक और बड़ा बेनिफिट ये मिलेगा, वो होगा डिसिप्लिन का। भारत में टिकट सस्ती है, बहुत महंगी नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं पर लोग जो है वो railways को ग्रांटेड के लिए लेते हैं। जैसे जैसे सर्विसेज बेहतर हो रही है railways की, वैसे railways को पैसेंजर रेवेन्यू भी कमाना चाहिए और अकॉर्डिंगली ये चीजें होगी। एक और फाइनल नोट मैं यहाँ पर देना चाहूंगा। एक बहुत बड़ा इशू ये भी आता है देश के अंदर कि बहुत लोगों के लिए railways जो है वो एक माध्यम नहीं है, बल्कि एक अकेला माध्यम है। बहुत सारे लोग जो अपने विलेजेस से सिटीज़ में काम करने आते हैं, उनके लिए railways जो है विदाउट ticket के अंदर सफ़र करना भी स्लाइड होने देती है, क्योंकि कहीं ना कहीं पर पॉलिटिकल विल के लिए, लोगों के एक बहुत बड़े वोट बैंक को बचाने के लिए ज़रूरी है। अब यहाँ पर डिसिप्लिन की बात हम नहीं कर सकते, ये प्योरली पॉलिटिकल बात है, ये प्योरली ह्यूमैनिटी की भी बात है, क्योंकि हज़ारों लोग ऐसे होते हैं जो सच में railways के अलावा कोई ऑप्शन न होने की वजह से भी जनरल क्लास जैसे मुश्किल सेक्शंस में सफ़र करते हैं, और उन लोगों के railways ने ज़रूर कोई सोल्यूशन सोचना चाहिए। और मेरे हिसाब से ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो बिना सोल्यूशन के निकाली जा सके, और मेरे हिसाब से फ्री में या अंधे लेवल पर ट्रैवल करना सोल्यूशन नहीं है। ये बहुत ही ज़्यादा ओपिनियन बेस्ड वीडियो था, यहाँ पर कोई ऐसे railways के अनाउंसमेंट्स नहीं इनके बारे में, या कोई ऐसा यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ऑब्जेक्टिवली बेस्ड रिसर्च नहीं था। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मेरी ओपिनियंस थी, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जो है ऑब्जर्वेशन के हिसाब से थी। आपको क्या लगता है इसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मिलेंगे अगले वीडियो में।